लेक्चर में मैं ये बताने जा रहा हूँ कि writing a research papers, how to write a research papers. तो इस वीडियो में मैं थोड़ा डिटेल में आपको बताऊंगा, तो ये वीडियो थोड़ा लंबा जाएगा आपका। तो ये वीडियो अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो मैं एक पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि एक रिसर्च पेपर कैसे लिखा जाता है, उसके टाइटल से लेके रेफरेंस तक कैसे होता है, किस तरीके का रेफरेंसेस होते हैं, किस तरीके का हम टाइटल प्रोवाइड करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है, इंट्रोडक्शन में क्या लिखा जाता है, मेथोडोलॉजी में क्या लिखते हैं, फिर उसके बाद जो आपके मेथड्स के बेस पर रिजल्ट होता है तो उसका डिस्कशन कैसे होता है, कंक्लूजन्स क्या होते हैं। और इस ड्यूरेशन में मैं आपको बहुत छोटे छोटे टिप्स देते रहूँगा जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, और आपको ये भी बताऊँगा कि कौन से जर्नल होते हैं, जर्नल में publication कैसे करते हैं, कौन से स्टैंडर्ड जर्नल होते हैं, वो सब के बारे में मैं आपको वन बाय वन करके, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक डेफिनेटली देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि writing a research paper का कैसे प्रोसेस होता है। तो ये थोड़ा डिटेल है, आप थोड़ा सा पेशेंसली इसको देखेंगे तो आपको बहुत चीज़ें समझने और सीखने को मिलेगा। सो, सबसे पहला हमारे पास आता है कि what a research paper means, मतलब रिसर्च पेपर्स का मतलब क्या होता है। कई लोगों का यही रहता है कि हम रिसर्च पेपर्स अगर लिखते हैं तो उसका मीनिंग क्या होता है, हम रिसर्च पेपर क्यों कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है। तो सबसे पहला पॉइंट हम लोग देखते हैं कि ये रिसर्च पेपर is an, अगर हम बात करते हैं एसे, यानी एक तरीके से रिसर्च पेपर्स को हम लोग बोल रहे हैं एक एसे होता है। एसे का मतलब आप समझ रहे होंगे कि आप कभी कोई टॉपिक दे दिया है उसमें आप जो होता है आ, कुछ चीज़ों को सजा के लिखते हैं, एंड then कि इसमें ये हो जाता है कि जो भी चीज़ें होती है आप उसका एसे के फॉर्म में लिखते हैं, या फिर वन काइंड ऑफ आर्टिकल्स, अगर आपके दिमाग में कोई सोच है तो उसको आप that will be put down on the paper, यानी पेपर में उसको उतारना हम लोग को होता है। तो in which you explain your findings after exploring your topics in depth. जैसे मैंने बोला आप पूरी तरह से सोच लेते हैं और उसको फिर आप या तो ऐसे फॉर्म में लिख देते हैं या आर्टिकल फॉर्म में लिख देते हैं। तो इस तरह से आप मान सकते हैं कि एक रिसर्च पेपर जो होता है कुछ नहीं होता है, वो एक तरीके से standard form of essay and article जो टेक्निकली हम रिसर्च से जोड़ते हैं उसको। सेकेंड पॉइंट में यह बताया गया है कि in a research paper you include information from source such as book. आपके पास जो, अब देखिए, अब जब हम रिसर्च पेपर रखते हैं तो हमारे दिमाग में तो ऐसा ही कोई चीज़ नहीं आ जाती है, we have to be include the standard format, यानी हम स्टैंडर्ड जो टर्म्स होते हैं उसको यूज़ करेंगे। तो ये जो स्टैंडर्ड टर्म्स होते हैं वो बुक्स में अवेलेबल होते हैं, कुछ जर्नल से हमको मिल जाते हैं, कुछ कॉन्फ्रेंस के आर्टिकल्स होते हैं उनसे मिल जाते हैं, कुछ लोगों के इंटरव्यूज होते हैं उनसे हम मिल जाते हैं, या फिर इंटरनेट में हम सर्च करके देख सकते हैं। तो research paper nothing but the combination और integration of the some Special types of terms and statements which is available in books, journal, conference articles, interviews, इनमें अवेलेबल होते हैं। उनसे हम कुछ जो मोटी मोटी बातें होती है, जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट होते हैं या इम्पोर्टेंट जो चीज़ें बताई जाती है, उसको लेके हम रिसर्च पेपर में अरेंजिंग करते हैं, अरेंज करते हैं, एक सीक्वेंस फॉर्म में लिख देते हैं। तो रिसर्च पेपर का मतलब ही वही होता है। You also use your own ideas. अगर जैसे मैंने अभी बताया कि अगर आप सेकंड uh, पॉइंट का यूज़ करते हैं तो आप इनका यूज़ मतलब हेल्प लेते हैं। अगर सपोज कर लो आपके पास खुद का कुछ आइडिया है, आपने अपने दिमाग में कुछ सोचा है, तो वो आइडियाज़ या वो नॉलेज या फिर कोई ओपिनियंस है आप आ, रखना चाहते हैं, जैसे यानी आपकी सोच है, आप सोच रहे हो कि ऐसा होने से कैसे रहेगा, तो you can put your ideas या आपका जो नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, या जो भी आपने नॉलेज गेन किया है बुक पढ़ने के बाद या अदर जर्नल पढ़ने के बाद, तो इसको भी आप जो होता है सामने रख सकते हैं रिसर्च पेपर के माध्यम से। So why to write research paper? अब मेन होता है आ, मतलब यही होता है कि आ, अगर रिसर्च पेपर कैसे लिखते हैं इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि रिसर्च पेपर क्यों लिखते हैं, वाई, मतलब उसका रीज़न क्या है, लिखने के पीछे क्या कारण है, हम लोग क्यों लिखते हैं। तो सबसे पहला उसमें आ रहा है to put new knowledge in a public forum, to announce it to other and so that other can use it. Simple सी बात है, आ, मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को या फिर अपने जो जूनियर रिसर्च स्कॉलर्स है उसको मैं यही बोलूँगा कि अगर आपके अंदर कोई सोच है, आपके अंदर कोई थिंकिंग है, आप कुछ आ, आ, सोच रहे हो दुनिया के लिए या फिर आ, समाज के लिए कुछ सोच रहे हो, तो you have to be put out, यानी आप उसको बाहर निकालिए। आपके अंदर दबा रहेगा तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो आपके साथ दबा ही रह जाएगा। लेकिन सबसे अच्छा चीज़ होता है कि ये चीज़ बताया जाता है कि जो ज्ञान जो होता है बांटने से फैलता है, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ना कि आप अपने अंदर संकुचित रखेंगे तो नहीं होता। तो वही होता है कि वाई राइट रिसर्च पेपर। तो रिसर्च पेपर का मतलब ये है कि आप अपने नॉलेज को पब्लिकली एक्सपोज करो, पब्लिकली बताओ, ताकि आपका यूज़ करके कोई नया चीज़, कोई इनोवेशन या कोई सामाजिक कार्य जो होता है हो सके। तो इसीलिए आप जो होता है अपने नॉलेज को दीजिए। तो रिसर्च पेपर के उद्देश्य यही होता है कि आप अपने नॉलेज को पब्लिकली डिस्ट्रीब्यूट करो, पब्लिकली अनाउंस करो। Second, it improves your reading skills from multiple sources. और दूसरा, अब देखिए दूसरा खास बात ये होता है, पहला तो हो गया कि आप सोशल वर्क के लिए या दुनिया को अपने आइडियाज़ को दे रहे हो ताकि दुनिया आपके आइडियाज़ को पढ़ सके और उसे कोई नया आइडियाज़ जनरेट कर सके। अब दूसरा बहुत ही अच्छी चीज़ होता है कि अगर आपका जो रीडिंग स्किल सपोज कर लो थोड़ा वीक है, आपका इंटरेस्ट नहीं है, तो इससे आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, यानी आपका रीडिंग स्किल भी बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि जब आप मल्टीपल सोर्सेस को सर्च करोगे, उसमें आइडेंटिफाई करोगे, उसमें से कुछ माइनिंग करेंगे और उसमें से आ, कुछ सीखोगे डीप लर्निंग पे जाके या डीपली आप उसमें लर्न करते हो, तो डेफिनेटली जब लर्न करते हो या फिर जब सर्च करते हो तो सर्च करने के बाद डेफिनेटली उसको रीड करोगे, तो रीड करने से ऑटोमेटिकली आपका जो रीडिंग स्किल वीक था वो इम्प्रूव हो जाएगा। तो देखिए रिसर्च करने से एक फ़ायदा ये भी मिल रहा है कि हम रिसर्च करते हैं तो ये बेनिफिट है, इसलिए हम रिसर्च करना चाहते हैं। It creates a research mindset. तो सिंपल सी बात है, अगर आप रिसर्च करते हो तो ऑटोमेटिकली आपका जो रिसर्च माइंडसेट है वो डेवलप्ड हो जाएगा, यानी नॉर्मल एक राइटर के बजाय रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचने लगोगे, यानी कुछ नया चीज़ें सोच रहे हो, कुछ नया इनोवेशन के बारे में सोच सकते हो अगर आप रिसर्च कर रहे हो। It can promote curiosity. Simple सी बात है, अगर आप रिसर्च करते हो तो बहुत सारे ऑप्शंस को आप सर्च करते हो, लिटरेचर रिव्यू करते हो, जिसके कारण से ऑटोमेटिकली आप आपके दिमाग में आ जाता है कि आप क्यूरियस हो जाते हो, क्यूरियसिटी बढ़ जाती है कि अगर मैं ये चीज़ करता हूँ, अगर मैं ए करता हूँ तो जो सोसाइटी को बी बेनिफिट मिलेगा, तो इसका मतलब है मैं ए को क्यों ना आगे बढ़ाऊँ, क्यूरियसिटी बढ़ जाता है। अगर ए को पढ़ते हो तो बी का इंटरेस्ट रहता है, बी को पढ़ते हो तो ऐसा लगता है नहीं मैं सी को भी पढ़ूँ, तो ऑटोमेटिकली आपका जो क्यूरियसिटी है या नॉलेज ऑफ जो एक्सटेंशन है वो आपका बढ़ते रहता है, प्रमोट होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, plagiarisms and intellectual property rights matter. तो ये हमारे पास इंपॉर्टेंट होता है कि आपके पास आप अगर कुछ चीज़ों को लिख जाते हो तो इसका मतलब वो आपका आइडियाज़ है, प्योर आइडियाज़ है। तो अगर आप इसको पेपर या रिसर्च पेपर के फॉर्म में पब्लिश करते हो तो एक तरीके से वो वर्ल्ड वाइड जो होता है कॉपीराइट्स में, यानी एक तरीके से राइट्स हो जाता है। यानी अगर उस मैटर्स को अगर कोई लिखने की भी कोशिश करता है तो वो प्लेगरिज्म में आ जाएगा। तो इसीलिए वो इसीलिए हम रिसर्च पेपर को अगर हम लिखते हैं तो डेफिनेटली आप अपने आइडियाज़ को जितनी जल्दी हो पब्लिश कर दीजिए, नहीं तो ऐसा ना हो कि आप सोचते रह जा रहे हो और आपके जैसा सोच कोई और डेवलप करके उस आइडियाज़ को पब्लिश कर देता है, उसके बाद अगर आप पब्लिश करने जाते हो तो प्लेगरिज्म में आ जाएगा वो। तो इसीलिए आप अपने सोच को बदलो और रिसर्च को करते हो तो जो भी आप थिंकिंग कर रहे हो उसको आप दीजिए, तो प्लेगरिज्म में आ जाएगा वो दूसरों के लिए। और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स मैटर भी होता है, यानी वो आपकी चीज़ है, आप सोच रहे हो तो एक तरीके से आपकी प्रॉपर्टी बन जाएगी वो। It improves writing skills. Definitely अगर आप, जैसे मैंने यहाँ बताया रीडिंग स्किल बढ़ रहा है, तो यानी जब आप सर्च करते हो बहुत सारी चीज़ों को, लिटरेचर सर्वे करते हो, लिटरेचर रिव्यू करते हो या बहुत सारी चीज़ों को रीडिंग करते हो तो रीडिंग स्किल बढ़ रही है। साथ ही साथ जब पेपर लिखना शुरू करते हो तो राइटिंग स्किल ऑटोमेटिकली बढ़ जा रही है। क्यों? क्योंकि आप जो होता है कॉम्बिनेशंस ऑफ जो आपके पास सोर्सेस अवेलेबल है उससे डेटा को लेते हो और उसको एक फ्रेमिंग करके उसको लिखने लगते हो, तो इसलिए आपका जो इम्प्रूव है वो डेफिनेटली। और ये मेरा ही नहीं, मैं ये मैं खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं इतने मतलब पेपर जर्नल में पब्लिश कराया, अपने स्कॉलर्स को पब्लिश कराया, यानी एमटेक स्कॉलर जो मेरे अंडर में किए उनको मैं पेपर पब्लिश करा। तो जिससे कि क्या हो रहा है कि मेरा जो रीडिंग स्किल है वो भी इंप्रूव हुआ है, as well as writing skill यानी सोचने की क्षमता भी मेरी बढ़ गई है। तो ये जो राइटिंग स्किल है आ, मतलब लिखने की जो क्षमता है ये भी इम्प्रूव होता है। तो इसलिए डेफिनेटली रिसर्च पेपर में हमारा वर्कआउट होना चाहिए और करना चाहिए। More points for higher studies like M S, M Tech etcetera. तो इसका मतलब है अगर आप रिसर्च पेपर में इन्वॉल्व होते हो, रिसर्च के कामों में इन्वॉल्व होते हो, तो आपको ऑटोमेटिकली हायर स्टडीज़ के लिए प्रमोट हो जाते हो, आपको पॉइंट मिल जाता है कि मैं एम एस करूँ या एम टेक करूँ, क्योंकि वहाँ पे आपको ये यूजफुल होता है। तो ये हो गया हमारे पॉइंट्स क्या होता है। अब आ जाते हैं कि how to start, सबसे इंपॉर्टेंट होता है। हमने तो जान लिया रिसर्च पेपर क्या होता है और रिसर्च पेपर क्यों लिखना चाहिए, मतलब ये हो गया। अब आते हैं कि इसको स्टार्ट करना है, सब कुछ पता है, अब इसको स्टार्ट करना है, कैसे करेंगे। कई लोग सोचते हैं कि हमारे पास ऐसा है वैसा है, लेकिन इसको स्टार्ट करने के लिए आपको एक फ्रेमवर्क चाहिए, एक स्ट्रक्चर चाहिए, कैसे होता है। तो सबसे पहला जो पॉइंट होता है आपको दिख रहा है कि रिसर्चिंग your topics. तो इसका मतलब है स्टार्ट करने के लिए सबसे पहला आपके पास एक मोटिव होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, यानी आपके पास एक टॉपिक होना चाहिए जिस पे आप काम करोगे। अगर आपके पास कोई टॉपिक नहीं है तो फिर काम कैसे करोगे। तो एक टॉपिक को आपको फाइंड आउट करना, तो टॉपिक को कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो इसमें आता है focus your research on a narrow topic. तो इसका मतलब है हमारे पास टॉपिक जो होता है बहुत ब्रॉड टॉपिक्स होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं अगर एक टॉपिक बोलता हूँ इमेज प्रोसेसिंग, तो इमेज प्रोसेसिंग अगर मैं टॉपिक बोल देता हूँ तो ये हमारे पास जो होता है एक ब्रॉड टॉपिक्स हो जाता है। इसमें हमारे पास बहुत सारे टॉपिक्स होता है, जैसे सेगमेंटेशन की बात करते हैं या फिर होता है कंप्रेशन की बात करते हैं, कंप्रेशन भी आ जाता है। फिर उसके बाद जो होता है जैसे फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन की बात आ जाती है। तो इसका मतलब है कि ये अगर हम बात करेंगे तो this is your broad topics, लेकिन अगर हम इन स्पेसिफिक बात करेंगे तो this is called narrow topics. तो ये जो नैरो टॉपिक्स की बात कर रहे हैं वो ये होता है। तो इसीलिए आपका टॉपिक जो होता है वो नैरो होना चाहिए, यानी सेगमेंटेशन पे आप किसी एक सेगमेंटेशन पे चलिए, जैसे कि क्रॉप सेगमेंटेशन की बात करता हूँ मैं, जैसे बात करूँगा कि क्रॉप सेगमेंटेशन यानी क्रॉप कल्टीवेशन जो हो रहा है, जो हमको सैटेलाइट इमेज पर मिल रहा है, उनमें से हम एक क्रॉप एरिया को कैसे करके आइडेंटिफाई करें, सेगमेंट करें कि क्रॉप एरिया कौन सा है और नॉन क्रॉप एरिया यानी नॉन कल्टीवेटेड एरिया कौन सा है। सॉइल के कलर से भी आपको पता चल जाता है। तो focus on your narrow topics, आप नैरो इसी तरह से आप जो होता है इंसेक्ट आइडेंटिफिकेशन पे भी आप कर सकते हो, आ, उस पर आप कर, काम कर सकते हो, जैसे कि लीफ सेगमेंटेशन की बात कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपने टॉपिक्स को नैरो सोच के करना है, ब्रॉड सोच में, यानी इमेज प्रोसेसिंग करके नहीं करना है, आपको नैरो सोच में करना है। Search for Credible sources online and at a library. Definitely अगर आप नैरो टॉपिक्स को डिफाइन कर रहे हो so it is depends on the searching process. तो इसका मतलब है आप अगर सर्च करोगे तो ऑनलाइन सर्च कीजिए या नैरो टॉपिक्स को अगर सर्च करते हो तो लाइब्रेरी में जाइए और वहाँ बहुत सारे जर्नल्स, आर्टिकल्स है, बुक्स है, उनको आप पढ़िए और जिससे कि आप एक क्रेडिबल सोर्स फाइंड आउट कर लीजिए कि कहाँ पे आपको ये नैरो टॉपिक्स जो आपने डिफाइन किया कहाँ से इसका आपको डेटा मिल जाएगा। तो extensive literature survey, recent general issues, recent conference on the topics. तो इसका मतलब है अगर हम थोड़ा सा फर्दर एक्सटेंशन पे चलते हैं, जैसे मैंने अभी बताया सेकंड पॉइंट, तो सेकंड पॉइंट में आप सर्च कर रहे हो क्रेडिबल सोर्सेज के। अब इसको थोड़ा एक्सटेंड करते हैं, एक्सटेंड करने के बाद हम चलते हैं कि अब जब हमको मिल गया सोर्स कि कहाँ से हमको मिलेगा, तो वहाँ से हम बहुत सारे डेटा डाउनलोड करें और उसके बाद उसमें लिट, एक्सटेंसिव लिटरेचर सर्वे आप उसमें कीजिए, यानी पूरे के पूरे छानबीन कर लीजिए, पूरा का पूरा सर्च कर लीजिए कि क्या होता है, या रिसेंट जो जर्नल के इश्यूज है उसमें देखिए, या तो यानी रिसेंट का मतलब ये होता है कि हमेशा जो भी आप टॉपिक्स फाइंड आउट करते हैं तो रिसेंट में जो पब्लिकेशंस हुए हैं उसको लेके आप आगे फर्दर क्या चेंजेस कर सकते हैं उस पर काम करें, क्योंकि जो रिसर्च पेपर होता है वो कंटिन्यू प्रोसेस होता है, जिसकी वजह से आपका जो रिसर्च टॉपिक्स है या रिसेंट का जो टॉपिक्स है उसी पे ही आप जो होता है फाइंडिंग कीजिए। Come up with a topic, तो इसका मतलब होता है कि आप एक नैरो टॉपिक को डिफाइन किए हो और नैरो टॉपिक के बाद जो होता है आपने सोर्स को पता किया, सोर्स के बाद जो होता है आपने उसमें एक्सटेंसिव सर्च किया और एक्सटेंसिव सर्च करने के बाद जो होता है आपको एक टॉपिक्स फाइनलाइज करना है। तो ये टॉपिक्स आप पूरा प्रोसेस यानी वन टू थ्री यानी टॉप के तीन प्रोसेस को करने के बाद आपको एक टॉपिक्स फाइनल करना है। तो इसीलिए ये जो होता है कि सर्चिंग और your topics, तो टॉपिक को सर्च करना बहुत इजी प्रोसेस है, लेकिन थोड़ा सा लेंदी इसलिए आपके लिए लेबोरियस हो जाता है क्योंकि इनिशियल है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, यानी टॉपिक्स फाइंड आउट करना यानी एक तरीके से इनिशियल इन्वेस्टमेंट है। लेकिन इस ड्यूरेशन पे आपको बहुत सारी चीज़ें भी आपको साथ ही साथ पैरेलली हो जा रही है। ये भी मिल जा रहा है कि सोर्सेस कैसे अवेलेबल है, सोर्सेस को आप कैसे निकाल सकते हो, ये भी हो जा रहा है कि लिटरेचर सर्वे कैसे करना है और लिटरेचर सर्वे करके आपके पास लिटरेचर सर्वे का एक जो होता है सेगमेंट तैयार हो जाता है और साथ ही साथ आपने एक टॉपिक डिसाइड कर लिया। तो इस तरह से एक टॉपिक खोजने में आपको दो तीन चीज़ें आपको मिल जा रही है। अब जब आपके पास सारा चीज़ें आपने सोच लिया, आपने टॉपिक डिसाइड कर लिया, तो साथ ही साथ आपने लिटरेचर सर्वे में बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ गई। तो एक तरीके से आपने अपने जो रिसर्च या जिसको हम लोग बोल रहे हैं एसे राइटिंग, यानी उसका एक ड्राफ्ट तैयार हो जा रहा है, तो उसकी ड्राफ्टिंग करना है आपको। तो ड्राफ्टिंग मतलब एक तरीके से आउटलाइन है, अभी भी फिजिकली एग्जिस्ट नहीं कर रहा है आपका रिसर्च पेपर, एक तरीके से दिमाग की सोच है जिसको हम पेपर में उतारने जा रहे हैं। तो इसीलिए हमारे पास सबसे पहला पॉइंट आता है कि create an outline to map out your paper structure. तो सिंपल सी बात है, आप अपने आउटलाइन को तैयार कीजिए जो कि आपका पेपर स्ट्रक्चर को डिफाइन करेगा। यानी पेपर स्ट्रक्चर स्टैंडर्ड होते हैं, लेकिन कौन से सेगमेंट में या कौन से सेगमेंट में हम क्या लिखेंगे या उसके सब सेगमेंट्स कैसे होंगे, वो चीज़ें आप डिफाइन कर लेते हैं।
सेकेंड जो होता है present present research already done in the topics and argument in the introduction. तो आप इसके बाद जो होता है ये देखेंगे कि प्रेजेंट जो प्रेजेंटली इसमें टॉपिक जो आपने डिफाइन किया है उसमें कितने सारे रिसर्च हो चुके हैं और उसके बेस पर जो होता है उसका जो जो भी आर्गुमेंट्स है या जो भी इफ्स एंड बट्स है उसको आप इंट्रोडक्शन सेक्शन में प्रोवाइड करेंगे। Build your argument in the body paragraphs. तो इसका मतलब होता है कि आप जैसे इंट्रोडक्शन से शुरू किए कि आपने ये बताना शुरू किया कि ये आर्गुमेंट्स क्या बता रहा है, यानी कौन से रिसर्च हो चुके हैं, उसको आपने इंट्रोड्यूस किया और साथ ही साथ जो होता है उसका एक खांचा तैयार कर लो, बिल्ड your argument, यानी बॉडी पैराग्राफ में आप उसको तैयार कर लो और उसके बाद कंक्लूजन सेक्शन में आ जाओ। तो इसका मतलब है यहाँ पे जो चार पार्ट है ऑटोमेटिकली आपको सब कुछ बता दिया गया है कि सबसे पहले ये बताया गया है कि आप एक आउटलाइन बना लीजिए, फिर उसके बाद उसका एक इंट्रोडक्शन सोच लीजिए कि क्या क्या प्रॉस एंड कॉन्स है टॉपिक्स में और उसमें क्या किया जा सकता है। Build your argument in the body paragraph, आप जो होता है उसमें बॉडी पैराग्राफ में जाएंगे और उसमें उसको यूज करेंगे। सो, जब आप इसमें बॉडी पैराग्राफ में होते हुए आगे बढ़ते हैं तो यानी आपका मैथोडोलॉजी सेक्शन पूरा हो गया, रिजल्ट सेक्शन हो गया, उसके बाद उसको summarise your argument in the conclusion और फाइनली कंक्लूजन के थ्रू इसको, तो यानी एक ड्राफ्ट हमने तैयार कर दिया। अब इसका एक्चुअल रूप में जाना है कि किस तरह से होता है। अब जैसे आपने ड्राफ्ट तैयार कर लिया तो फिर से उसको थोड़ा सा एक रिवाइज कर लो। रिवाइज का मतलब होता है कि आपने जो सोचा है क्या वो सही बैठ रहा है, एक बार रिवाइज कर लो। तो ensure your paper is well organise and include transition. Transition का मतलब होता है, बहुत सिंपल सी बात है, ट्रांजिशन मतलब फ्लो। अगर हम बात करेंगे फ्लो, आपका फ्लो सही है कि नहीं पेपर का, ये एक बार चेक कर लो। आपने जो दिमाग में बैठाया है और जो स्ट्रक्चर आपने आ, बनाया है, यानी जो आपने ड्राफ्ट तैयार किया है, तो वो आ, सही है कि नहीं, उसका फ्लो सही है कि नहीं, वो ऑर्गेनाइज है कि नहीं। अगर ऐसा चांस है कि उसको रीऑर्गेनाइज करना है तो कर लीजिए। Cut out unnecessary words and sentences, जैसे आपने ये तो एक्चुअली ये वाला पोर्शन है कि रिवाइजिंग कर रहे हो, रिविजन रिविजिंग रिवाइजिंग हो रहा है, तो रिवाइजिंग जब आप कर रहे हो तो उसमें कुछ अनवांटेड वर्ड एंड सेंटेंसेस है तो उसको हटाना शुरू कर दो। Use simple present past future tense as per context. तो इसका मतलब है जब आप इसको लिखते हो तो generally present tense, past tense and future tense के बारे में लिखोगे। तो पास्ट टेंस में जनरली हमारा जो लिटरेचर सर्वे है वो पास्ट टेंस में होता है, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान देना है। प्रेजेंट टेंस में आप जो इंट्रोडक्शन लिखते हो या प्रेजेंट सिनेरियो पे जो काम हो रहा है उसको, और फ्यूचर में फ्यूचर स्कोप्स या फिर कंक्लूजन सेक्शन में आप उसको पुट कर सकते हो। प्रूफ रीड, अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, आ, आ, आप ये देख लीजिए कि जो चीज़ें आपने सोचा है, जो चीज़ें आपने ड्राफ्ट किया है वो कितना करेक्ट है। तो उसके लिए आपके पास सिंपल सी बात है, प्रूफ रीड करना है। तो प्रूफ रीड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्पेलिंग सही होना चाहिए, ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए और फॉर्मेटिंग एरर्स होता है। तो ये जो चीज़ें होती हैं इनको आप प्रूफ रीडर प्रूफ रीडर आपके पास होता है उनसे आप करवा सकते हैं या अच्छे से इसको प्रूफ रीड कर लीजिए। आस्क ए फ्रेंड, उसके बाद जब आपका स्ट्रक्चर बन जाता है तो अपने दोस्तों से डिस्कस कीजिए, यानी ऐसे दोस्तों से जो टेक्निकली जुड़े हुए हैं रिसर्च पे फील्ड से, उनसे पूछिए, या नॉर्मल जो फ्रेंड्स हैं उनसे भी आप पूछ सकते हैं कि अगर मैं ये लिख रहा हूँ ये कितना सही है। रिलेटिव से दिखाइए कि मैं ऐसा सोचा हूँ, ऐसा कैसा है। टीचर से आप बता दीजिए कि कि रीड कीजिए मेरे वर्क को, और उसके बाद जो होता है आप फाइनली फिर सबमिट कर सकते हो। तो इन चीज़ों को रिवाइज करना ज़रूरी है, तभी जाके आपका पेपर सक्सेसफुली बनेगा। अब आ जाते हैं एक्चुअल कंडीशन पे आए नहीं। अब हमने जो इससे पहले किया है, जो भी हमने पढ़ा है, यानी structure of a research paper के पहले जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया, एक तरीके से वो एनालिसिस फेज है, यानी एनालिसिस किया हमने और एनालिसिस करके हमने अपने दिमाग में एक ड्राफ्ट तैयार कर लिया और या पेपर में उसको ड्राफ्ट कर लिया, और उसके बाद जो होता है उसके बारे में जो रिवाइजिंग है, रिवाइज कर लिया मैंने। रिवाइज करने के बाद हमने ये तय कर लिया है कि मेरा जो पेपर है अब लगभग तैयार है, मेरे कंटेंट्स एक बार ग्रामेटिकली करेक्ट है, सब चीज़ें मैंने सही कर दिया। अब उसको स्ट्रक्चर फॉर्म में, यानी आप रिसर्च पेपर के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो रिसर्च पेपर के फॉर्म में जब हम कन्वर्ट करते हैं, हमारे पास कंटेंट अवेलेबल है, बस उसको सेट करना है अकॉर्डिंग टू the जो सेक्शंस होते हैं। तो हमारे पास सबसे पहला होता है टाइटल ऑफ the paper. जो आपने टॉपिक्स डिफाइन किया है उस टॉपिक्स का एक टाइटल सोच लीजिए जो पूरे पेपर को रिप्रेजेंट करेगा। ऑथर्स का इंफॉर्मेशन, यानी इसमें कितने ऑथर काम कर रहे हैं, अकेला आप ऑथर हो या आपके साथ कोई हेल्प कर रहा है, आपके गाइड हेल्प कर रहे हैं तो वो होगा, टीचर हेल्प कर रहा है वो होगा। एब्स्ट्रैक्ट, एब्स्ट्रैक्ट बहुत सिंपल होता है, पूरे पेपर का एक बहुत समराइज फॉर्म होता है, उसको हम लोग मेन करते हैं। कीवर्ड्स, कीवर्ड्स मतलब ये सर्चिंग पर्पस के लिए बहुत अच्छा होता है, या अगर हम गूगल में सर्च करते हैं तो इंडेक्सिंग पर्पस के लिए कीवर्ड इंपॉर्टेंट होता है। इंट्रोडक्शन सबसे मेन पार्ट होता है, जब आप शुरुआत कर रहे हो अपने रिसर्च पेपर का तो पूरे टॉपिक्स का एक इंट्रोडक्शन फॉर्म में आपको उसको समझाना पड़ता है। उसके बाद आपने अगर कोई एल्गोरिथम या मेथड डिफाइन किया है तो मेथोडोलॉजी सेक्शन होगा, can have two or more subsections, आप इसमें आ, दो या तीन सबसेक्शन इंक्लूड कर सकते हो। तो ये भी आप जो होता है जब ड्राफ्टिंग कर रहे हो उसी समय सोच लेना पड़ेगा कि आपके मेथोडोलॉजी में क्या क्या चीज़ें होगी। फिर उसके बाद मेथोडोलॉजी के बेस पर आ, कुछ आप रिजल्ट जनरेट होगा, तो that means you have to be do some practical experiments या experimental some kind of datas are there जिसमें आप uh, कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे and based on data the result is going to be generated. तो उसके बेस पर आपके फाइंडिंग्स क्या होंगे, रिजल्ट्स क्या होंगे, ये डिस्कस करेंगे। फाइनली आपका कंक्लूजन होगा। कंक्लूजन में हम लोग फ्यूचर स्कोप को भी इंक्लूड करते हैं। तो कंक्लूजन का मतलब होता है कि हमने इंट्रोडक्शन से लेके कंक्लूजन का जो मेन टारगेट होता है वो मेथोडोलॉजी और फाइंडिंग्स पे डिपेंड करता है कि आपने मेथोडोलॉजी में क्या इनपुट किया है, मतलब क्या इंसर्ट किया है या क्या प्रोवाइड किया है और उसके बेस पर आपका रिजल्ट क्या आया है और पूरे का डिस्कशन में आपको क्या कंक्लूजन मिल रहा है कि ये आपका सही है या गलत है वो चीज़। और उसके बाद लास्ट सेक्शन जो नाइन्थ वाला सेक्शन है वो है रेफरेंसेस है, यानी रेफरेंसेस मतलब जो भी आपने आर्टिकल, जो भी आपने जर्नल या जो भी आपने बुक से कोई भी डेटा लिया है तो उसका आप रेफरेंस करना जरूरी है। सबसे पहला है आपका title of the research paper, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो title of the research paper में आता है the title summarise the main idea और the idea of study. Simple सा लैंग्वेज है में लिखा हुआ है, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है कि टाइटल में आप जो पूरे पेपर को लिखते हो उसका सार छुपा होता है, यानी उसका जो समराइज फॉर्म है, यानी ये बहुत ही ज़्यादा समराइज होता है, यानी एब्स्ट्रैक्ट से भी छोटा होता है। यानी टाइटल को पढ़ने के बाद लोगों के दिमाग में एक छवि आ जानी चाहिए कि पूरा का पूरा पेपर क्या होगा। तो इसलिए टाइटल जो होता है मेन आइडिया का बहुत ही शॉर्ट फॉर्म होता है, समराइज्ड फॉर्म होता है। So keep the title brief and clear. तो सिंपल सी बात है, जब आप टाइटल देखते हो तो एक ऐसा टाइटल लिखिए जो कि क्लियर हो, ब्रीफ में हो और क्लियरली आइडेंटिफाई हो, एक सीक्वेंस को मेंटेन करता हो। Use active verbs instead of complex noun based phrases and avoid unnecessary details. Simple सी बात है, एक्टिव वर्ब मतलब ऐसे वर्ब्स का यूज किए जो स्ट्रेट फॉरवर्ड और सीक्वेंशियली और इजी वे में और ब्रीफली लिखा हो, तो इसका आपको यूज करना है। Moreover, a good title for a research paper is typically around ten to twelve words long. Simple सी बात है, ब्रीफ जब बोला गया है तो बहुत ज़्यादा आप वर्ड यूज नहीं करेंगे। टेन टू ट्वेल्व वर्ड्स ये बोला जाता है कि गुड टाइटल के लिए टेन टू ट्वेल्व वर्ड्स होते हैं, इससे भी ज़्यादा वर्ड्स की यूज़ होते हैं बहुत सारे, लेकिन कभी कभी उस टाइटल को पढ़ने में हमारा जो होता है कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है, हमको समझ में नहीं आ रहा है कि हमने शुरू कहाँ से किया है, और टाइटल जब खत्म होते होते हमको या यही भूल जाते हैं कि हमारा टाइटल शुरू से क्या था और बाद में क्या है। इसलिए टाइटल इतना शॉर्ट होना चाहिए कि जब हम पूरा पढ़ते हैं तो एक बार में हमारे दिमाग में बैठ जाए कि हाँ, इस टाइटल से यानी इस पेपर में इसका मतलब क्या है, यानी इस पेपर में हमको क्या फाइंडिंग्स मिलेंगे। An effective title should be, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ टाइटल ऐसे होना चाहिए, तो इफेक्टिव टाइटल में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती है, जैसे convey the main topics of the study. Simple सी बात है, आपका रिसर्च पेपर का जो मेन ऑब्जेक्टिव्स है या मेन थीम है उसको बेस करके आपका टॉपिक्स होना चाहिए, कन्वे करना चाहिए, यानी आपको एक तरीके से कन्वे करना है कि रिसर्च पेपर में आपका जो पेपर है वो क्या बता रहा है, उस पर आपको देना है। Highlight the importance of the research paper, यानी उस टाइटल में जब आप लिख रहे हैं, यानी टेन टू ट्वेल्व वर्ड्स में जब आप लिख रहे हैं तो मेन टॉपिक्स के बारे में तो आप कन्वे कर ही रहे हो, साथ में उसके इंपॉर्टेंस के बारे में भी उसमें इंक्लूड कर दो। अभी कंसाइज मतलब बहुत छोटा होना चाहिए। अट्रैक्ट रीडर्स, यानी टाइटल ऐसा होना चाहिए कि पढ़ते साथ ही रीडर को अट्रैक्शन आ जाए, अरे वाह बहुत बढ़िया सा टाइटल है, आप इसमें रिसर्च पेपर में डेफिनेटली हमको कुछ मिल जाएगा, बस वही हो गया। अब जैसे अट्रैक्ट रीडर्स का मतलब जैसे एग्जांपल दिया हुआ है COVID nineteen vaccination of children. देखिए यहाँ पे जो अट्रैक्शन कर रहा है वो आपके पास सिंपल सी बात है, कोविड नाइनटीन तो सभी ने सुना है, लेकिन अगर हम बात करते हैं कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड अगर हमारी बात है तो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन तो हो गया, ठीक है, लेकिन जो चिल्ड्रन दिखा है ये अट्रैक्ट कर रहा है हमको, और उसके साथ में आगे लिखा हुआ है रैंडमाइज्ड ट्रायल, यानी ये थोड़ा अट्रैक्शन कर रहा है। तो यहाँ पे दो वर्ड अट्रैक्टिव है, आपका चाइल्ड है और रैंडमाइज्ड ट्रायल। उसके बाद effect of the COVID nineteen vaccination on infection rates in rural community की कम्युनिटीज ए रैंडमाइज्ड ट्रायल। तो देखिए यहाँ पे सब कुछ ठीक है, effect of COVID nineteen vaccination infection rates, तो यहाँ पे आपका अट्रैक्टिव जो वर्ड है वो है इन्फेक्शन रेट्स, और साथ ही साथ रूरल, यानी ये थोड़ा अट्रैक्ट कर रहा है। तो इससे क्या होगा, हमारे दिमाग में आ जाएगा ये इस टाइटल में ये बोल रहा है कि इन्फेक्शन रेट रूरल एरिया में या कम्युनिटीज में ज़्यादा हो रहा है, तो हमारा ध्यान उस पर जा रहा है कि जो अट्रैक्शन है वो रूरल, तो यानी हम रिसर्च पेपर को पढ़ेंगे। तो ये होता है हमारे पास। अब आ जाते हैं author information. So second part होता है ऑथर इंफॉर्मेशन, यानी ऑथर का डिटेलिंग होता है। तो फर्स्ट ऑथर यानी मोस्टली करस्पॉन्डिंग होता है, यानी फर्स्ट ऑथर जरूरी नहीं है कि फर्स्ट ऑथर करस्पॉन्डिंग होता है, फर्स्ट ऑथर का नाम का वेटेज फर्स्ट ऑथर का सबसे ज़्यादा होता है, सेकंड ऑथर, थर्ड ऑथर, इस तरह से हमारा चलते रहता है। There can be three to four authors, ये तो एक स्टैंडर्ड बोल रहे हैं कि तीन से चार होता है। ऐसे भी पेपर्स होते हैं जिसमें सौ के करीब भी ऑथर्स पाए गए हैं, ऐसे कुछ स्टैंडर्ड पेपर, मतलब ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स है पेपर्स के। Mentors name as the last author, तो इसका मतलब है अगर जो गाइड है, सुपरवाइजर है या फिर आ, कोई रिसर्च स्कॉलर, एमटेक रिसर्च स्कॉलर हो या कोई भी, तो उसमें जो जिसको आप गाइड कर रहे हो तो उसमें आपका नाम, क्योंकि आप गाइड हो तो आपका नाम हमेशा लास्ट में होना चाहिए, और ये प्रमोट भी करना चाहिए आप लोगों को कि जो रिसर्च स्कॉलर है उसका नाम पहले होना चाहिए। Author name, institute, email I Ds of all author need to be mention, तो यानी ये चीज़ें कंपल्सन है, वो चीज़ होता है। बट एक इंपॉर्टेंट है जो कि नहीं करना है आप लोगों को, वो होता है does not require your designation mobile. देखो जब हम रिसर्च पेपर लिखते हैं या कोई आर्टिकल जैसे हम लिखते हैं, रिसर्च आर्टिकल लिखते हैं, तो उसमें आपके मोबाइल नंबर से कोई लेना देना नहीं होता है, और ये भी नहीं होता है कि आप किस पोस्ट में हैं। आप अगर पेपर लिख रहे हो तो इसका मतलब है you are simply in the from the community of researcher, यानी आप रिसर्चर के फॉर्म में ही आपका रिप्रेजेंटेशन है, आपका फॉर्म में, यानी एसोसिएट प्रोफेसर, प्रोफेसर या कुछ है, उससे आपका कोई लेना देना, तो इसलिए डेजिग्नेशन या मोबाइल नंबर कभी लिखना नहीं चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट जो होता है abstract. Abstract name is definition, मतलब पूरे के पूरे पेपर का एक एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म, बहुत समराइज फॉर्म में आपको बताना है, जिससे कि आपका पेपर पढ़ने के पहले आपके एब्स्ट्रैक्ट से इतना अट्रैक्टिव हो जाए कि वो आपके पेपर को पढ़ने के लिए प्रमोट हो जाए, यानी वो आगे बढ़ जाए, यानी उसके अंदर वो इंटरेस्ट आ जाए। So an abstract is like a movie trailer, जैसे मैंने सिंपल से ये बोलूँगा, जैसे कि तीन घंटे का जो मूवी होता है उसका जो होता है ट्रेलर हम दिखाते हैं, तो ट्रेलर इस तरह से होता है जिससे हमको पता चल जाता है कि मूवी में कितना इंटरेस्ट होगा। तो just like that, people will only consider reading the rest of the manuscript if they find your abstract interesting. जैसे मैंने अभी बताया, अगर आपका एब्स्ट्रैक्ट इंटरेस्टिंग है तो डेफिनेटली वो जो होता है आपके रिसर्च पेपर को डाउनलोड करेगा और फिर उसको रीड करने का डेफिनेटली जाएगा। तो इसलिए एब्स्ट्रैक्ट इतना कंसाइज होना चाहिए, इतना समराइज फॉर्म और इतना मीनिंगफुल होना चाहिए और उसका सीक्वेंस ऐसा होना चाहिए कि कहीं भी वो पढ़ने से उसका इंटरेस्ट आ जाए। Writing the abstract after you have finished writing your whole paper. तो सिंपल सी बात है, एब्स्ट्रैक्ट कभी भी पहले नहीं लिखा जाता है। जैसे थीसिस का भी एब्स्ट्रैक्ट जो होता है थीसिस लिखने के बाद ही जनरेट होता है। तो इसलिए सबसे अच्छा आइडिया यही है कि आप पहले पूरा पेपर लिख लीजिए, यानी इंट्रोडक्शन से लेके कंक्लूजन तक लिख लीजिए। उसके बाद पूरे पेपर को पढ़ने के बाद आपको जो लग रहा है कि मैंने ये नया चीज़ फाइंड आउट किया है, अब उसको आप एब्स्ट्रैक्ट में लिख दीजिए। तो ये एक सबसे सही अच्छा तरीका है कि आप लास्ट में आप एब्स्ट्रैक्ट को लिखिए। Pick out key statement from your introductions, methods, results and discussion sections to frame your abstract within logical flow. Simple सी बात है, अभी जैसे बताया पूरे स्ट्रक्चर को ये करने के बाद इंट्रोडक्शन से कुछ पार्ट उठा लीजिए, मेथडोलॉजी। तो एक तरीके से जो यहाँ बताया गया है वो आपको पता ही चल गया होगा कि एब्स्ट्रैक्ट में जो होता है उसमें इंट्रोडक्शंस भी होते हैं, मेथडोलॉजी भी होता है, रिजल्ट्स भी होते हैं और उसका कंक्लूजन या डिस्कशन होते हैं। यानी सबका जो फॉर्म, कंक्लूजन नहीं होता है, यानी अगर कंक्लूजन को छोड़ देते तो इंट्रोडक्शन से लेके रिजल्ट एंड डिस्कशन तक के सारे पार्ट्स एक एब्स्ट्रैक्ट में होता है। यानी एब्स्ट्रैक्ट जब लिखोगे तो सबसे पहला सेक्शन जो होता है इंट्रोडक्शन होगा, उसके कंटिन्यूएशन में मेथड्स होंगे, उसके कंटिन्यूएशन में रिजल्ट और उसके कंटिन्यूएशन में डिस्कशन आपका रहेगा। तो यानी आपका एब्स्ट्रैक्ट इस तरह से खत्म होगा। Edit your abstract carefully to make it cohesive and meet the word count requirements of the journal. तो इसका मतलब है कि आप एब्स्ट्रैक्ट को केयरफुली एडिट कीजिए, अगर ज़्यादा वर्ड्स आ गए हैं तो उसको रिड्यूस कीजिए, क्योंकि कई सारे स्टैंडर्ड जर्नल होता है वो एब्स्ट्रैक्ट को स्पेसिफाई कर देते हैं कि इतने वर्ड्स के अंदर होना चाहिए। It should be less than two fifty words and should be in one paragraph. तो इसका मतलब है मल्टीपल पैराग्राफ में कभी भी एब्स्ट्रैक्ट नहीं लिखना चाहिए, सिंगल पैराग्राफ में लिखना चाहिए। फॉलो थ्रू यानी इंट्रोडक्शन टाइप से शुरू करके आप जो होता है रिजल्ट एंड डिस्कशन के बेस पर टू टू फिफ्टी पैराग्राफ के अंदर इसको लिख लेना चाहिए आपको, और सिंगल पैराग्राफ में लिखना चाहिए two fifty word and single paragraph. No citation unless it is very much required. इसका मतलब होता है कि आप एब्स्ट्रैक्ट में निन्यानवे परसेंट अवॉइड करना है कि कोई साइटेशन नहीं देना है, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट में कभी साइटेशन होता नहीं है। अगर मान लो आपको लगता है कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे वन परसेंट आपको लगता है कि नहीं साइटेशन देना है, तब जाके आप उसमें साइटेशन दे सकते हैं, नहीं तो फिर बिना साइटेशन का ही एब्स्ट्रैक्ट होता है।
तो यानी abstract is the summary of the content of the general manuscript, पूरा जो आपने लिखा उसके बाद। A time saving shortcut of busy researcher, जैसे कि बहुत सारे रिसर्चर पेपर फाइंड आउट करते हैं और कुछ नया फाइंडिंग्स फाइंड आउट करने के लिए बहुत सारे लिटरेचर सर्वे करते हैं, तो ऐसे रिसर्चर के लिए आपका जो एब्स्ट्रैक्ट होता है उसको पढ़ने से उसका बहुत सारा टाइम जो होता है बच जाता है पूरे पेपर को पढ़ने में। तो इसलिए एब्स्ट्रैक्ट जो होता है एक तरीके से शॉर्टकट मेथड है पूरे रिसर्च पेपर को पढ़ने के बजाय। A guide to the most important parts of your manuscript written content. तो इसका तरह इसका मतलब होता है कि एक तरीके से एक गाइडलाइन, एब्स्ट्रैक्ट आपको एक गाइडलाइन, यानी जो रिसर्चर होते हैं या जो स्कॉलर होते हैं तो उसको एक गाइडलाइन मिल जाता है कि मैनुस्क्रिप्ट का जो रिटन कंटेंट है वो होगा क्या, उसके अंदर क्या होंगे। Your abstract should answer this question about your manuscript. तो इसका मतलब होता है कि अगर आप एब्स्ट्रैक्ट लिखते हैं तो कुछ एडिशनल चीज़ों को मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ क्वेश्चन है, अगर वो आंसर मिल जाता है यानी वो एब्स्ट्रैक्ट सही है। तो क्या क्या आंसर होना चाहिए? What was done, यानी आपने अपने पेपर में क्या किया वो भी लिखा होना चाहिए। Why did you do it, यानी इसको आपने किया क्यों, मतलब ये जो रिसर्च टॉपिक्स लिया है जो आपने किया है इसको क्यों किया, मतलब किस लिए इसको लिया है आपने। What did you find, अब जब आपने सोचा कि आपने इसको किस लिए लिया तो फिर आपने उसके बेस पर क्या नया चीज आपको फाइंडिंग्स मिला है, ये भी एब्स्ट्रैक्ट से पता चल जाने की आपको। तो यानी तीन क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन भी इन्वॉल्व होनी चाहिए कि why are this finding useful and important. आपने तीन चीजों को बता दिया, लेकिन चौथा चीजों में ये बताया कि अगर आपने कोई फाइंडिंग निकाल तो ये कितना यूजफुल है आपके सोशल वर्किंग के लिए या सोशल एनवायरनमेंट के लिए। तो फाइनली आप देख सकते हैं टिप में दिया गया है कि journal often set a maximum word count of abstract, often read two fifty words and no citations. This is to ensure that the full abstract appear in index service. तो ये टिप्स है। कीवर्ड्स, डेफिनेटली कीवर्ड्स का बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट रोल होता है कि keywords are the tool to help indexer and search engine find relevant paper. जैसे सपोज कर लो आपका पेपर अगर गूगल में टाइप करें तो तुरंत आपका पेपर सामने आ जाए, तो इसका मतलब है आपके पेपर को सामने लाने के लिए यानी इंडेक्सर या सर्च इंजन के लिए जल्दी से फाइंड आउट कर ले तो आप अपने पेपर में कीवर्ड आप यूज करते हो। तो इसलिए कीवर्ड का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। To be effective keyword must be chosen carefully, यानी आपको कीवर्ड ऐसे सर्च करना चाहिए जो कि ह्यूमन माइंड्स में होता है कि अगर सोचता है कि आ, कुछ पेपर को सर्च करना है तो वो क्या टाइप कर सकता है, तो ऐसे वर्ड को आप कीवर्ड में यूज करोगे।
They should be represent the content of your manuscript. जैसे कि आपका कंटेंट ऑफ the manuscript है, जैसे सपोज कर लो आपने कंप्रेशन पे uh, कुछ टॉपिक्स बनाया है, तो इसका मतलब होता है कि आप अपने कीवर्ड में इमेज कंप्रेशन रख सकते हो, यानी आप एक एक या खाली कंप्रेशन रख सकते हो। ये कंप्रेशन क्योंकि आपके पूरे रिसर्च पेपर में कंप्रेशन के बारे में डिस्कशन, तो इसका मतलब होता है आपका जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो कंप्रेशन से रिप्रेजेंट हो रहा है। Be specific to your field और सब फील्ड, जो भी फील्ड और सब फील्ड होता है उसके स्पेसिफिक होना चाहिए। अब नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट होता है इंपॉर्टेंट, जो कि हमने ऑलमोस्ट जो इनिशियल लेवल के जो रिसर्च पेपर के स्ट्रक्चर होते हैं वो हमने देख लिया। अब आ जाते हैं इंट्रोडक्शंस। इंट्रोडक्शंस में क्या होते हैं? The introduction should provide readers with the background information needed to understand your study and the reasons why you conduct your experiments. Simple सी बात है, बहुत सिंपल इंट्रोडक्शन। तो ऐसे में भी आप जानते हो कि एक तरीके से अपने रिसर्च स्टडी का बैकग्राउंड और क्या कर रहे हो, क्या आपने समझा है, उसका आप जो होता है एक तरीके से आ, क्या करने वाले हो उसके बारे में आप बताते हो इसमें। Every field is different but you should aim to cite references that are not more than ten years old if possible. तो जब हम इंट्रोडक्शन करते हैं और उसमें बताना शुरू करते हैं, उसके बैकग्राउंड को बताना शुरू करते हैं, तो डेफिनेटली लिटरेचर सर्वे आ जाता है। तो लिटरेचर सर्वे में जनरली जब आप इंट्रोडक्शन में लिटरेचर सर्वे देते हो तो ज़्यादा पुराने पेपर ना देके टेन ईयर्स जो बैक पेपर्स है उसको आप इंक्लूड करना। Although be sure to cite the first discovery or mention in the literature even if it is older than ten years. अगर सपोज कर लो आपको बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, आपको लग रहा है कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि बहुत पुराने हैं, तो आप उस रिसर्च पेपर को ले सकते हो। A good introduction should answer the following question. तो इसका मतलब है, जैसे मैंने इंट्रोडक्शन के बारे में बताया कि आप जो आप टॉपिक्स में कर रहे हो उसका बैकग्राउंड आप बता रहे हो और उसमें आपको क्या फाइंडिंग्स मिले या क्या करने जा रहे हो ये आप बता देते हो। तो अगर हम अगर गुड इंट्रोडक्शन की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो what is the problem to be solve, ये होता है। मतलब सिंपल सी बात है, इंट्रोडक्शन में आप अपने प्रॉब्लम का डिस्कशन कर रहे हो, बता रहे हो कि ये प्रॉब्लम है, इसको मैं सॉल्व करने वाला हूँ। Are there any existing solution? तो डेफिनेटली जब इंट्रोडक्शंस में आप जा रहे हो तो आप दस ईयर्स का टेन ईयर्स का बैक पेपर्स आप सर्च कर रहे हो, यानी लिटरेचर सर्वे कर रहे हो। तो इसका मतलब है लिटरेचर सर्वे करने का रीज़न यही है कि हम ये फाइंडिंग करते हैं या ये पता करते हैं कि कोई एग्जिस्टिंग इसका सॉल्यूशन तो नहीं है, इस प्रॉब्लम पहले भी अराइज हो चुका है क्या किसी रिसर्च पेपर में और उसका कोई सॉल्यूशन निकला है क्या, यानी लिटरेचर सर्वे आप करते हैं। Which is the best. अब जब आपने देखा कि कुछ एग्जिस्टिंग सॉल्यूशन है या एग्जिस्टिंग रिसर्च हुए हैं, उनमें से बेस्ट कौन सा है।
What is the main limitation? उसके बाद आपने देखा जितने भी आपने सर्च किया उनके सभी के लिमिटेशन आपने चेक किया। अब उस लिमिटेशन से भी आपका जो होता है फाइंडिंग्स मिल सकता है कि इसमें मैं रिसर्च कर सकता हूँ जो इसका लिमिटेशन है। What do you hope to achieve? तो इसका मतलब जो अभी मैंने आपको समझाया, लिमिटेशन मिला, अब लिमिटेशन को आप अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट बना लिए और उसके बाद आपने सोचा कि मैं कुछ अचीव करना चाहता हूँ, इससे मुझे मिल जाएगा। तो what do you hope to achieve, यानी क्या होप है जो आप अचीव करना चाहते हैं। लिटरेचर सर्वे, लिटरेचर सर्वे क्या होता है यह देखते हैं हम लोग। बहुत सिंपल सा है। The purpose of the literature review is to describe past important research and how it specifically related to the research thesis. ठीक है, तो इसका मतलब है जो भी पुराने पेपर्स है, जैसे अभी हमने डिस्कस किया था कि टेन इयर्स के पुराने बैक पेपर्स लेते हैं या बहुत most probably it can be go for the last again below the ten years, यानी before the ten years you can use it. तो इसका मतलब होता है कि पुराने पेपर्स का भी, लेकिन इससे हमको क्या मिल रहा है कि पास्ट में uh, कौन कौन से इंपॉर्टेंट रिसर्च हुए हैं और वो किस तरह से हमारे थीसिस या हमारे रिसर्च के लिए एलिजिबल है या कितना फ्रूटफुल है या कितना सुटेबल है, उसको हम लोग चेक करते हैं। It should include all relevant findings from uh, credible source such as academic books and peer-reviewed journal articles. तो इसका मतलब है you can go uh, for literature papers as well as for other credi- credible sources. Uh, for example, uh, from the internet you can take it, or from the academic books, यानी कुछ books available है, और uh, peer reviewed journal articles are there, you can uh, take the information from there. यानी literature review में ये हमारे होते हैं। तो you will uh, want to, यानी इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, try to show connection and any difference between the literature. तो इसका मतलब जब आप लिटरेचर सर्वे करते हो तो सबसे पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो आपका होना चाहिए, वो होता है कि कोई कनेक्शन है या कोई डिफरेंस है क्या लिटरेचर सर्वे में, ये चीज़ें आप फाइंडिंग्स कीजिए। Identify new ways to interpret prior research. तो इसका मतलब है जो आपने डिफरेंसेस या कोई कनेक्शंस आपने देखा उसको अगर आप तोड़ मरोड़ के यानी कोई दूसरे वे में अगर उसको कोई इंटरप्रेट कर सकते हो तो वे कीजिए, तो आपका रिसर्च का रास्ता जो होता है खुल जाएगा। Reveal any gaps that exist in the literature. अब उसके बाद अगर आपको लगता है कि कोई गैप है इनके बीच में, जो भी आपने लिटरेचर सर्वे किया है और ऐसा लगता है कि इस टॉपिक्स में कुछ गैप दिख रहा है, यानी इस जो उसने फाइंडिंग किया है उसमें एक बहुत बड़ा गैप दिख रहा है, तो आप उस पर काम कर सकते हो। अब इंपॉर्टेंट आता है कि आपने इंट्रोडक्शन दे दिया, इंट्रोडक्शन में लिटरेचर सर्वे को आपने पूरा अच्छे से जस्टिफाई किया है। अब आ जाता है कि आपके कौन कौन से मेथड्स है जो आपने डिजाइन किया है, जो कि आपने फाइंडिंग्स है उसके बेस पर। तो it can have three or more section. Methodology में दो से तीन सेक्शन आप रख सकते हैं।
The method section of a research paper provide the uh, information by which uh, a study validate, uh, validity is judges. तो इसका मतलब है मेथोडोलॉजी में एक्चुअल वर्क होता है, यानी आपका जज होता है, यानी आपका जो चीज़ें होती है उसका जजमेंट यहाँ पे आपको किया जाता है। तो यानी ये आपका पूरी तरह से ये जो स्कॉलर होते हैं या जो रिसर्च पेपर होते हैं या जो आप राइटर होते हैं, ऑथर्स होते हैं, उसकी जिम्मेदारी होती है कि मेथड का रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको लेना पड़ता है। Therefore it requires a clear and precise description of how the work was done and why specific methods were chosen. तो इसका मतलब होता है मेथोडोलॉजी में आपको पूरा बताना पड़ता है कि आपने इस टॉपिक्स को क्यों चूज किया, ये मेथड को क्यों चूज किया और आ, उसके माध्यम से आपने उस मेथड को चूज किया तो किस तरह से वो कंप्लीट हुआ, किस तरह से उसका आंसर मिला उसका। It proposing new methods, what is requirement, what is the requirement and com, uh, comparisons with an existing method. तो सिंपल सी बात होता है कि एक तरीके से जब आपने देखा कि आपने कुछ नया तैयार किया है, कुछ नया बनाया है, उससे आपने कुछ वर्क डन यानी कुछ काम किया है उससे, तो एक तरीके से ये आपके लिए नया प्रपोज मेथड है एंड ये इसके बेस पर आप जो होता है अपने मेथड का वैलिडेशन uh, करने के लिए या टेस्ट करने के लिए किसी एग्जिस्टिंग मेथड से उसको कंपेयर करते हैं। मेथोडोलॉजी में कंटिन्यूएशन पे देखते हैं। The method section should describe what was done uh, to answer the research question. जो रिसर्च क्वेश्चन है उसके लिए आपने क्या किया है या क्या वर्कआउट किया है। uh, उसके बाद ये भी बताइए कि अगर आपने वर्कआउट किया तो उसको कैसे किया है। इसका मतलब होता है आपने ऐसा क्या डिज़ाइन तैयार किया गया है कि किस तरह से डिज़ाइन तैयार है, यानी आपका डिज़ाइन कैसा है कि उसका फ्लो कैसे हो रहा है आंसर के लिए। Explain how the result were analyse. उसके बाद अगर आपने कोई फाइंडिंग्स किया तो आपके फाइंडिंग्स का तब तक जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता, प्रूफ नहीं हो सकता या वैलिडेट नहीं हो सकता जब तक आप उसको किसी दूसरे के साथ एनालाइज नहीं करते हैं। So how the results were analyse, आपने क्या रिजल्ट एनालाइज किया था। Scientific writing is directly is direct and orderly. तो जो भी साइंटिफिक राइटिंग होता है वो डायरेक्ट एंड ऑर्डरली होते हैं। Therefore the method section structure should be, यानी मेथोडोलॉजी में इतना डिस्कशन करने के बाद हमारे पास एक चीज आ गया है कि मेथड सेक्शन में होता क्या है। Describe the data used in the study, simple सी बात है। Explain how the data were prepared for study and describe the research protocols. तो इसका मतलब है आपने जो भी डेटा यूज किया उसका डिस्क्रिप्शन दीजिए और उसके बाद जो होता है how the data were prepare, तो आपने जिस डेटा जो भी स्टडी किया या जो भी आपने डिज़ाइन बनाया है उसके लिए हमको जो डेटा है उस डेटा को आपने कैसे तैयार किया है।
Explain algorithm made, अगर आपने एल्गोरिथम भी, क्योंकि बिना एल्गोरिथम का आ, आपका कोई भी डिज़ाइन तैयार नहीं हो सकता है, तो जो भी आपने स्ट्रक्चर तैयार किया, जो भी आपने डिज़ाइन डिफाइन किया है, डेफिनेटली आपका एल्गोरिथम होगा वहाँ पे। What calculations were performed and state which statistical test were done to analyze the data. तो सिंपल सी बात है, जब तक आप एनालाइज नहीं करते हैं तब तक आपका एल्गोरिथम फ्रूटफुल नहीं होता है और वैलिडेट नहीं होगा और वो एक्सेप्ट भी नहीं होगा जर्नल पेपर में। तो इसीलिए अगर आप कोई पेपर, रिसर्च पेपर लिखते हो और जर्नल में भेजते हो तो ये जो स्टैटिस्टिकल टेस्ट है और फिर एनालाइज करना, ये जरूरी होता है उस paper. Seventh number findings and results है। फाइंडिंग्स एंड रिजल्ट्स में अगर आप देखते हो, to present the findings of your research in an orderly manner using heading planned in your methodology और heading arising from pattern found in the research. Simple C findings, अगर आपने कोई सर्च किया है या कोई प्लान किया है मेथोडोलॉजी के बेस पर या फिर कोई नया पैटर्न आपका जनरेट हो रहा है तो उन सब के बारे में बताइए। फाइंडिंग एंड रिजल्ट्स में रिजल्ट्स में टेबल का इंपॉर्टेंस होता है, फिगर्स का इंपॉर्टेंस होता है। वो क्या इंपॉर्टेंस होता है आप देख सकते हैं। Tables are used to present quantitative data और स्टैटिस्टिकल रिजल्ट। सिंपल सी बात है, टेबल फॉर्मेट में हमारा जो क्वांटिटेटिव डेटा है, एक्चुअली जो फिगर में डेटा, फिगर मतलब क्वांटिटेटिव न्यूमेरिकल फिगर्स में जो डेटा है उसको हम शो करते हैं, या फिर नॉन न्यूमेरिकल फॉर्म में डेटा हो तो उसको भी शो करते हैं। Example of quantitative data sir, जैसे कि पॉल्यूशन हो गया, एज हो गया, फ्रीक्वेंसी हो गया, ये सब डेटा को न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं। फिगर फिगर जनरली क्या होता है, ग्राफ्स या इमेजेस होते हैं। On the other hand come in different form, और भी दूसरे फॉर्म में आ सकता है। Figure and table should be clearly visible, तो जो भी फिगर्स एंड टेबल्स बनाते हो वो क्लियरली विजिबल होने चाहिए, डेटा विजिबल होने चाहिए, इमेजेस भी विजिबल होने चाहिए। उसके बाद ensure that all the tables you should have include are referred to the, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप कभी भी करते हैं तो you have to be include are referred, यानी आपको रिफर्ड करना है इन टू the text, यानी जो भी आप इंट्रोडक्शन से लेके कंक्लूजन तक अगर आप लिखते हो तो उसमें अगर टेबल कहीं यूज कर रहे हो तो टेबल को मेंशन करना जरूरी है, रिफर्ड करना जरूरी है टेक्स्ट में, नहीं तो फिर उस टेबल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। उसके बाद होता है do not include explicit instruction in your text for the reader to refer to the table. तो इसका मतलब है कि जब आप टेबल के बारे या टेबल को रेफर करोगे तो कोई डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन मत दीजिए उसमें। एफोर्समेंट मतलब इस तरीके के इंस्ट्रक्शन में मत लीजिए, इस तरह से रिटर्न मत कीजिए कि आप एक तरीके से इंस्ट्रक्ट करिए कर रहे हो कि टेबल को देखिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। It's best to make a brief reference, आप हमेशा brief reference, for example more than half an our Canadian population has not consumed hot sauce in the first half of the two thousand ten.
table one, ऐसा करके लिखा। तो यानी इसका मतलब होता है कि अबॉर्ट इंस्ट्रक्शन जैसे सी टेबल ऐसा नहीं होना चाहिए, सी टेबल करके आपको लिखना नहीं चाहिए, यानी आप जबरदस्ती बोल रहे हो कि देखिए उसको, या रिफर टू फिगर ऐसा भी नहीं लिखना है। इसके जगह आप लिख सकते हो शोन इन फिगर या गिवन इन फिगर, ऐसा करके लिख सकते हो। लेकिन आप ये लिख देते हो रिफर टू फिगर या सी टेबल, तो यानी फोर्सफुली एक्सप्लिसिटली आप मेंशन कर रहे हो कि आप उसको लिखिए। लास्ट पॉइंट आपके पास है यहाँ पे है, pay particular attention to your target journal styles in its figure one. तो इसका मतलब होता है जब आप फिगर को लिखते हो, साइट करते हो या मेंशन करते हो, तो लिखने का तरीका एक डिफरेंट होता है। वो जर्नल के हिसाब से कहीं जगह में ऐसा लिखते हैं, कहीं ऐसा लिखते हैं या कहीं स्मॉल में लिखते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अकॉर्डिंग टू the जो जिस जर्नल में आप publication करना चाहते हैं, पब्लिश करना चाहते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपका फिर आपका चीज़ों को होना चाहिए। कुछ चीज़ों में कोलोन लगाते हैं, कहीं में सो सेमी कोलन, कहीं फुल स्टॉप, इन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। जैसे टेबल्स एंड फिगर्स यहाँ दिया गया है, इस तरह से आपका सारा चीज़ें दिखना चाहिए। कंक्लूजन सेक्शन सबसे फाइनल सेक्शन है, जिसमें हमारा सारा का सारा जो होता है एक समराइज फॉर्म होता है। तो perhaps it perhaps it और summarise the key point of your papers, यानी आपने जो भी किया है, जो भी फाइंडिंग्स किया है, उसका समराइज फॉर्म कंक्लूजन्स में होता है। You may emphasize the significance of your findings. अब यहाँ पे आपका जो होता है थोड़ा uh, हम सिग्निफाई करते हैं, सिग्निफिकेंस मतलब थोड़ा सा हम uh, अपने चीज़ों को बताते हैं कि हमने क्या फाइंड है, तो इसका मतलब होता है एम्फेसाइज करना। एम्फेसाइज करते हैं, बताते हैं कि हमने एक अच्छा चीज़ फाइंड आउट किया है। A good idea is to provide some recommendation based on the result of your investigation or suggest some direction for research. तो इसका मतलब कंक्लूजन सेक्शन में फ्यूचर स्कोप को हम मेंशन करते हैं। रेफरेंस लिस्ट फाइनली हमारे पास आ गया है कि रेफरेंस लिस्ट का मतलब होता है no paper is complete without a reference list, तो यानी रेफरेंस लिस्ट का होना कंपल्सन है। Documentation all the resource all the source that you used for your research. तो इसका मतलब है अगर कोई आ, किसी सोर्स से आपने कोई डॉक्यूमेंटेशन लिया तो उसको आप रेफरेंस सेक्शन में पुट करोगे। And this should be laid out according to A P A. A P A format में होता है, मैं अभी थोड़े दिन में बताऊंगा एपीए फॉर्मेट क्या होता है। और other specified format allowing any interest uh, interested research to follow up on the research, ये होता है। अब एपीए जो फुल फॉर्म होता है वो होता है American philosophy philo psychological association styles में लिखा जाता है। तो देखो लिखने का तरीका बहुत सिंपल है। सरनेम को हम पहले लिखते हैं डब्ल्यू, उसके बाद बैकर एन इस तरह से लिखते हैं, और उसके बाद ब्रैकेट के अंदर आप देख सकते हो इस तरह से ब्रैकेट के अंदर हम लिखते हैं, कहीं कहीं में ब्रैकेट में नहीं लिखते हैं। फिर बाकी जो होता है ये होता है, फिर डॉट यूज करते हैं, जर्नल का नाम होता है, और इस तरह से वॉल्यूम का नाम हम बिना वॉल्यूम लिखे यूज करते हैं, और यहाँ पे पेज का नाम होता है।
उसी तरह से नीचे भी दिया हुआ है एक फॉर्मेट है जिसको हम यूज़ करते हैं, how to refer in the paper. तो इसका मतलब है अगर रेफरेंस सेक्शन में आपने पेपर को यानी पेपर का लिस्टिंग किया है तो डेफिनेटली उसको रेफर करना जरूरी है। तो रेफर कैसे करते हैं, देखिए रेफर करने का स्टाइल बहुत है। How to refer this paper, जैसे ऊपर लिखा हुआ है मिसेल, तो मिसेल एंड बेकर यानी दो हज़ार पाँच में उसने ऐसा करके लिखा है आउटलाइन क्लियर डिफरेंसेस। तो इस तरह से हम जो होता है जो साइटिंग करना यानी आप रेफर कर रहे हो वो इस तरह से होता है। I triple E का रेफरेंस हमेशा नंबरिंग में होता है, जैसे यहाँ लिखा गया है आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा लिखा है और इस तरह से हमने लास्ट में दो नंबर यानी ये रेफरेंसिंग स्टाइल है और इसमें जो रेफरेंसिंग होता है वो ऐसे करके किया जाता है, आप देख सकते हैं। तो this is the reference section. Tools for research paper preparation. अब जैसे आपने रिसर्च पेपर सब बना दिया, सब कुछ हो गया, तो फाइनली आपका जो होता है ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक करना है, प्लेगरिज्म चेक करना है, साथ में आपके सेंटेंसेस चेक करने हैं, आ, कोई जो होता है उसमें कोई मिस्टेक्स तो नहीं है, प्रॉपरली अरेंज है कि नहीं। तो ये चीज़ें हम तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप मैन्युस्क्रिप्ट प्रिपेयर करते हो तो उसके लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है। एम एस वर्ड जनरली हम यूज़ करते हैं, और नहीं तो फिर ओपन ऑफिस होता है या राइटर या लेटेक्स जो होता है, मैथमेटिकल जितने भी रिसर्च होते हैं या पेपर राइटिंग होता है वो लेटेक्स में होता है। नेक्स्ट वन इसका ग्रामर चेकर। ग्रामर चेकर का मतलब है जैसे कि अगर आपको कोई भी फिजिकल टीचर, इंग्लिश टीचर नहीं मिल रहा है तो आप ग्रामरली में जाके अपने ग्रामर को चेक कर सकते हो। ये कुछ जो चीज़ें हैं फ्री में है और बहुत सारी चीज़ों को वो पेड करके रखा है। Referencing tool, referencing tool tools का मतलब होता है सपोज कर लो आप रेफरेंस बना रहे हो और किसी रेफरेंस को आपको मैनुअली करने के बजाय ऑटोमेटिकली वो ऐड हो जाए, तो जैसे मेडले एक बहुत अच्छा एग्जांपल है जिसका यूज़ बहुत लोग करते हैं। उसी तरह से एंड नोट एंड जोटेरो, ये जो था रेफरेंसिंग टूल है। प्लेगरिज्म चेक, सपोज कर लो आपने कोई आर्टिकल लिखा है और उसमें कोई प्लेगरिज्म है, उसको चेक करना है, तो आप जो होता है इसको कर सकते हो। अगर मैं अपने C S B T U university के बारे में बात करता हूँ तो टर्निटीन हमारे C S B T U में अवेलेबल है। उसी तरह से अगर हम बात करते हैं मेरे कॉलेज की, भिलाई इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो उसमें आइथेंटिकेट सॉफ्टवेयर है। उसी तरह से स्क्रिबर है, आप इसमें जा सकते हो, या फिर बहुत सारे ऑनलाइन जो आपके पास होता है इस पे भी जाके आप देख सकते हो। इंडेक्सिंग ऑफ ए जर्नल, सबसे फाइनली हमारे पास ये होता है कि हमने पेपर तैयार कर लिया, हमने अपने पेपर को ग्रामरली के थ्रू सबसे चेक करा लिया, तो आपका पेपर आप रेडी है, तो अब उसको पब्लिश करने जाना है। तो सबसे फाइनल स्टेज यही होता है, पब्लिश करना है। तो indexation of a journal is considered as a reflection to your quality. तो इसका मतलब है जब आप जर्नल की इंडेक्सिंग करते हो, तो यानी आप जर्नल में जब जाते हो तो उसके इंडेक्सेशन देखते हो, जिससे ये पता चलता है कि आपका पेपर की क्वालिटी कैसे है, उस हिसाब से उस जर्नल में पब्लिश होता है। तो अच्छे जर्नल में पब्लिश होता है या किसी साइंस एडिशन जर्नल में पब्लिश होता है, तो इससे पता चल जाता है कि आपकी पेपर की क्वालिटी किस स्टैंडर्ड की है।
Index journals are considered to be higher scientific quality as compared to the non-index journal. Simple सी बात है, इंडेक्स जर्नल में सबसे स्प्रिंजर नेचर की हम बात करेंगे तो उसका साइट दिया हुआ है, यू जी सी की लिस्ट का बात करेंगे तो यहाँ दिया हुआ है, स्कोपस इंडेक्स की बात करेंगे तो यहाँ होता है, और साइंस साइटेशन इंडेक्स जो होता है यहाँ दिया हुआ है। और हमारे पास जो टॉप पब्लिशर्स होते हैं वो एल्सवियर है, स्प्रिंजर है, एमरलैंड है, टेलर एंड फ्रांसिस है, साइंस डायरेक्ट है, I triple E transactions है। तो दोस्तों and my dear research scholars, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको कुछ चीज़ें सीखने को मिली है, मैंने यहाँ पे पूरा ब्रीफली एक पेपर की थिंकिंग से लेके पेपर राइटिंग से लेके पेपर पब्लिश करने तक के सारे जो ऑप्शन है आपको प्रोवाइड कर दिया। अगर आपको इसमें कुछ और भी जानना है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं, कमेंट्स में लिख सकते हैं, तो मैं डेफिनेटली उसका आंसर दूंगा। और आ, मेरा जो सिक्सटीन इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है, जिसमें मेरा जो लगभग लगभग सिक्सटीन इयर्स का जो होता है मेरा रिसर्च पे एक्सपीरियंस भी है, तो इसी बेस पर मैंने सारी चीज़ों को आपको बताने की कोशिश किया, आपके सामने रखा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, एंड रिसर्च स्कॉलर को भी मैं बहुत ज़्यादा धन्यवाद।